Hi friends, मैं हूं आपकी host Smita. Welcome to Kali Mirch. दोस्तों, अगर घर में गेट टुगेदर पार्टी है तो होम शेफ्स के लिए ये चैलेंज होता है कि मेन कोर्स के साथ साथ यम्मी स्टार्टर्स भी बनाओ। तो आज हम आपके पार्टीज के लिए लेकर आए हैं एक yumlicious starter stuffed pomfret. Stuffed pomfret बनाने के लिए हम लेंगे 400 ग्राम Paplet. Paplet को हमने कुछ इस तरह से डीप पॉकेट बनवा लिए हैं जिसमें हम स्टफ भरेंगे। Paplet को मैरिनेट करने के लिए हम लेंगे 8 से 10 कड़ी पत्ता, 1 टेबलस्पून धनिया, 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन पेस्ट, 1 हरी मिर्च, आधा टीस्पून हल्दी, 1 टेबलस्पून नींबू का रस, 1 टीस्पून koli masala. Koli masala की रेसिपी हमारे चैनल पर अवेलेबल है। Paplet के stuffing के लिए हम लेंगे 6 से 7 medium sized prawns जिन्हें मैंने छोटे टुकड़ों में काट लिया है, आधा टीस्पून हल्दी, 1 टीस्पून koli masala, 1 टीस्पून अदरक लहसुन पेस्ट, 2 टेबलस्पून किसा हुआ फ्रेश नारियल, तलने के लिए तेल और नमक। Paplet के marination के लिए हम मसाला पीसेंगे। ग्राइंडर के जार में हमने ऑलरेडी कड़ी पत्ता डाल लिया है, उसमें हम डालेंगे धनिया, koli masala, हरी मिर्च, हल्दी, अदरक लहसुन पेस्ट, नींबू का रस, स्वादानुसार नमक और इन सबकी हम फाइन पेस्ट बनाएंगे। ये हमारा मसाले का पेस्ट तैयार है। आइए अभी इसे अपने Paplet पर लगा लेते हैं। हमें इसे Paplet पर अंदर बाहर सब तरफ से लगाना है। Paplet को हमने मसाले से अच्छे से कोट कर लिया है। अब हम इसे 15 मिनट के लिए साइड में रख देंगे। आइए तब तक स्टफ बनाना शुरू करते हैं। stuffing बनाने के लिए हम पहले मसाला पीसेंगे। ग्राइंडर के जार में हमने डाल लिया है फ्रेश नारियल, उसमें हम डालेंगे koli masala, हल्दी, अदरक लहसुन पेस्ट, आधा टीस्पून नमक और इन्हें हम पीस लेंगे। stuffing का मसाला हमने दरदरा पीस लिया है। मैंने पैन में 2 टेबलस्पून तेल गरम होने के लिए रखा है। आइए अभी stuffing बनाना शुरू करते हैं। पैन में तेल गरम हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे पिसा हुआ मसाला और prawns. Prawns को हम मध्यम आंच पे 2 से 3 मिनट तक भूनते रहेंगे। मैंने prawns को 2 मिनट तक भून लिया है। अब हम इन्हें पैन में ही मिक्स कर लेंगे। आइए अभी stuffing को मैरिनेटेड Paplet में भर देते हैं। हमें इसकी अच्छी से लेवलिंग करनी है। ये हमारा Pomfret स्टफ होके तैयार है। अब हम इसे एक धागे की सहायता से टाई करेंगे ताकि stuffing बाहर पॉकेट से निकल ना आए। ये हमारा हो गया है। अब हम इसे फ्राई करने के लिए रख देंगे। पैन में हमने 1 से 1.5 टेबलस्पून तेल गरम किया है। तेल गरम होने के बाद हम Paplet को तवे पर रख देंगे और धीमी आंच पे फ्राई करेंगे। लगभग 4 मिनट तक Paplet को एक साइड पे पकाने के बाद हम इसे पलट लेंगे। हम इसे दूसरे साइड से भी हल्के ब्राउन कलर पर फ्राई कर लेंगे। लगभग 3 मिनट में दूसरे साइड से भी Paplet अच्छे से फ्राई हो गया है। Paplet fry होने की बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। आइए अभी गैस बंद कर लेते हैं और इसे सर्व कर लेते हैं। दोस्तों, ये Bharla Paplet यानी कि Stuffed Pomfret तैयार है। माना कि इसमें थोड़ी मेहनत ज्यादा है, बट आपके पार्टीज के लिए ये काफी सुपरहिट रेसिपी रहेगी। So give it a try और हमें बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी kalimirchbysmita.com पर। Till then keep watching, enjoy cooking, bye bye.